Hello everyone, welcome back to my channel, it is Arpita education. आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ मतलब जो अदर वेज मतलब ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस के जो दो पार्ट होते हैं, मैंने पहले ही आपको बता दिया था। एक जो ये वाला है रिमूव टू वाला, वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है एक्सप्लेनेशन, वो आप देख सकते हो चैनल में जाके। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी से चैनल के बेल बटन को दबाएँ और आगे बढ़ते हैं। और अगर वीडियो समझ में आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आज हम लोग पढ़ेंगे ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस में नो सूनर को कैसे रिमूव करते हैं, नो सूनर को रिमूव करने का फॉर्मूला क्या है और उसको कब रिमूव करते हैं, कैसे फॉर्म में रिमूव करते हैं, कौन सा वर्ब यूज़ होता है। तो ये सारी चीज़ें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये है नो सूनर का फॉर्मूला। जब तक आपको ये फॉर्मूला नहीं याद होगा आप नो सूनर नहीं कर पाओगे। ट्रांसफॉर्मेशन है एज सून एज के बदले हम लोग को नो सूनर लिखना पड़ता है। तो ये चीज़ें अगर आपको आना चाहिए तो आपको पहले ये फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं फॉर्मूला क्या है। No sooner plus auxiliary verb plus subject plus main verb plus object plus then the second, मतलब जो आगे का सेंटेंस रहता है आफ्टर दी कॉमा, इसमें हमेशा दो सेंटेंस रहता है, तो आफ्टर दी कॉमे वाले सेंटेंस वो लास्ट में आते हैं। नो सूनर पहले ही लगा देना। ऑक्सिलरी वर्ब मतलब जो कि नॉर्मल वर्ब्स होते हैं वो, सब्जेक्ट मतलब कि जो मेन जिसके बारे में बोलते हैं, मेन वर्ब जो कि मेन वर्ब रहता है, और ऑब्जेक्ट मतलब सामान जो कि जिस मतलब जिसके बारे में बात करते हैं हम लोग, और देन मतलब सेंटेंस में देन लगा के सेकंड मतलब सेकंड सेंटेंस शुरू कर देने का। अभी क्या दिया गया है, एस ये एग्जाम्पल्स है, बहुत ही आपको समझने के लिए बहुत ही इजी पड़ेगा, बट ये फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा। विदाउट फार्मूला याद किए आपको नहीं आने वाला ये। तो जैसे कि देखते हैं, as soon as my work was over I went home. अब इसका हम लोग क्या लिखेंगे, पहले तो नो सूनर लगा देंगे। नो सूनर, इसमें वर्ब क्या है, वॉज, वॉज ऑक्सिलरी वर्ब है, वॉज माई वर्क, सब्जेक्ट क्या है, माई, मतलब हम अपने बारे में बोल रहे हैं ना, माई वर्क क्या, क्या किसको ख़त्म करने की बात कर रहे हैं, वर्क को, तो वर्क हो गया ऑब्जेक्ट। ओवर, ओवर जो लास्ट का वर्ड है उसको लिख देंगे ओवर। उसके बाद देन लगा के then I went home after the comma of the sentence, मतलब सेंटेंस के बाद जो कॉमा के बाद जो सेंटेंस रहता है वो। अभी इसमें हम लोगों ने देखा कि सब्जेक्ट क्या है, ऑक्सिलरी वर्ब क्या है, मेन वर्ब क्या है, सेकंड सेंटेंस क्या है। अभी सेकंड वाला हम लोग देखते हैं। As soon as I am reach the I reach the station the train left. जब मैं पहुंचा ट्रेन मतलब स्टेशन पे तो ट्रेन लेफ्ट हो चुकी थी। अभी सब्जेक्ट क्या है, ये जिसके बारे में बात कर रहे हैं आई, सिंपल पास्ट टेंस में दिया गया है हमारा रीच्ड जो कि वर्ब है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, अभी पास्ट टेंस में दिया गया है तो हम लोग को प्रेजेंट टेंस में करना पड़ेगा, मतलब पास्ट टेंस में करना पड़ेगा।
अभी जैसे कि रिच भी पहुँच रहा है, I reach मतलब पहुँचने का, कुछ काम कर रहा है, तो डू, डू का मतलब पास्ट फॉर्म क्या होगा, डिड. तो डू का पास्ट टेंस क्या, पास्ट फॉर्म क्या होगा, डिड. तो यहाँ क्या देंगे, नो सूनर डिड, मतलब कि इसका काम जो डू करने जा रहा था वो did. Did I reach the station. अभी जब हम लोग ने यहाँ पे डिड यूज़ कर लिया पास्ट टेंस में, तो यहाँ पे ईडी लगाना ज़रूरी नहीं है क्योंकि पास्ट टेंस एक ही बार यूज़ होता है। No sooner I did reach the station than the train left. अभी हम लोग थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं। As soon as I finish his I finishes I finish his work I shall go home. अभी आप लोग आप आपको टेंस आना चाहिए, टेंस की वीडियो सारे अपलोडेड है, उसको भी देख लोगे तो आपको बहुत ही ईजी रहेगा। आई शैल गो होम आया मतलब प्रेजेंट टेंस में, प्रेजेंट टेंस में फ्यूचर टेंस में आ रहा है, I shall go home future tense में आ रहा है। तो ये जो यहाँ पे दिया गया फिनिश, इसका भी ट्रांसफ़र होगा, फिनिशेज आएगा या फिर फिनिश्ड आएगा ना। तो देखते हैं, no sooner no sooner did I finish his work then I shall go home. No sooner हम लोग ने यूज़ किया, आई हमारा सब्जेक्ट हो गया, फिनिश वर्ब हो गया, फिनिशेज हिज वर्क, वर्क जो है ऑब्जेक्ट हो गया, उसके बाद देन लगा के सेंटेंस पूरा। अभी देखिए यहाँ पे है, आई है as soon as I finished his work I went home. As soon as I finished I finished his work I went home.
देखो ना ये ना मुझको मार डालता।
No sooner did I finished his work than I went home. क्या बोला सेंटेंस में, नो सूनर, उसके बाद आई हमारा सब्जेक्ट हो गया, मतलब हैड आई हमारा सब्जेक्ट हो गया, finished his work then I went home. तो यहाँ पे हमारा नो सूनर कंप्लीट होता है। नो सूनर कैसे यूज़ करते हैं, no sooner plus auxiliary verb plus subject plus main verb plus object then plus the second sentence, उसके बाद सेकेंड सेंटेंस आ जाएगा after the comma. Thank you. अगर आपको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें, और अगर नहीं समझ में आया हो कुछ तो कमेंट करके पूछ सकते हो। एक बार और समझा देती हूँ। As soon as my work was over I went home. Subject क्या है, माय वर्क क्या है, हमारा काम है, ऑब्जेक्ट है। वॉज क्या है हमारा, मतलब जो वॉज है हमारा ऑक्सिलरी वर्ब है, और ओवर हमारा मेन वर्ब है। तो no sooner was hello auxiliary verb was, my my subject work over जो कि हमारा ऑब्जेक्ट है, work over then I went home. Thank you, समझ में आ गया होगा।